इस वीडियो में मैंने आपको must का use weather के साथ बताया है so please watch my video till the end to know the use of must with weather okay and यह video मैंने टेडा डाला है to vision it clear इसका vision clear है इसलिए मैंने थोड़ा टेडा डाल दिया because अगर मैं सीधर डालती हूं तो image थोड़ा dim आता है okay अभी मुझे जादा editing नहीं आती है और मैं editing में जादा time भी waste नहीं करती इसलिए ठीक है तो आप मेरे video को auto rotate करके देख लीजिए auto rotate में problem यह message बहुत आ रहा है auto rotate में problem हो रही है तो आप मेरे video screen पर sorry video screen पर click करें तो corner में एक square symbol आएगा उस पर आप click करें तो आपको मेरा video wide screen में मिल जाएगा ठीक है it's this sorry this is the solution चलिए हमें फटावट से video आपको दिखा देती हूँ एक्जाम्पल्स के साथ वान सेकिंड लेट्स बिगन एक्जाम्पल्स so have a look there are three words must weather and or must का हिंदी मीनिंग है अवश्य weather यहां पे यह मौसम वाला weather नहीं है तो weather का मीनिंग है चाहे और और का यहां पे यूज होगा या के लिए and this conjunction use for fixed determination अगर आपका कोई पका इरादा है sentence में तो ही यह conjunction use होगी example पे नजर डालते हैं first मैं नदी पार अवश्य करूंगा चाहे कोई मेरी सहायता करे या ना करे so first sentence is मैं नदी अवश्य करूंगा I must cross the river complete next चाहे कोई मेरी सहायता करे या ना करे अब इस sentence को हमें join करना है तो चाहे के लिए आएगा weather so whether anyone helps me or not और यह or not जो है यह आया है या ना करे के लिए second sentence मैं अवश्य के लिए मस्ट आ गया चाहे के लिए weather आ गया कोई करे या ना करे के लिए और ना आ गया तो यह sentence है और इसका use conjunction में इस तरह होता है ठीक है I hope आपको मेरा बात समझ आ गई होगी और examples भी अच्छे से समझ आए होंगे thanks to watch my video okay and enjoy my video चलिए अब bye bye see you in another video in another conjunction part 8 ठीक है and यह आप मेरे conjunction के सारे parts नहीं देखें तो देख लेना उनको until and unless से मैंने part 1 बना रखा है please watch it